असलामलेकूब मेरी यूट्यूब फैमिली आज मैं शेयर करने चाहरे हूं आपके साथ बहुत है लाजानिया क्योंकि मैं बना रही हूं बीफ बोटी या बीफ स्ट्रिप्स लाजानिया ठीक है और फुली लोड़ेड है चीज से ठीक है बहुत है सिंपल तरीके से बना जाए बोइलिंग में ठीक है एक बेकिंग डिष लेनी है जिसमें आप लाजानिया बनाएंगे सात में आपने क्या लेना है वीफ ठीक है अच्छा मिन सम discomfort वे उता है लेकिन मैं strip में च्रोब्डाव काट захा Кстати nasıl अब मैं च्ट्रिप्स मीन लेना है झाट तो को सफ्ट रही है सात फ् लिया है two tablespoon two and a half tablespoon of lesson paste. तो two tablespoon of मैंने लिया है मैदा और seven मैं ले रहे हूँ एक बड़ा वाला कप तूथ का बड़ा वाला कप ठीक है यानि चोटा कप नि बड़ा कप. साथ में दो से तीन टमाटर और इस तरीक से मैंने ब्लैंड कर लिया है. साथ में मैंने ओलिव्स लियें ड्रेसिंग के लिए साथ में चिली सॉस, सोय सॉस, विनिगर इनकी कुमेंटरिटी आपको आगे जाके बताती हूं साथ में लिया है नमक और कालीविश का पाउडर बहुत ही सिंपल इंग्रीडियेंट्स के साथ में बनाऊंगी और थोड़ा सब्सक्राइब कर लूँगी लास्ट में ठीक है फिर मैंने क्या किया कि साथ में लिया है चेडर और मॉजरेला चीज एस पर यो टेस्ट ठीक है और जैसी थोड़ा से दो मिनट सौते किया साथ में अपने शामल कर देना है बीफ ठीक है अगें बीफ को डालके आप पांस चे मिनट को इस तरीके से सौते करें फिर इसमें वन टेबल स्पून में डालनी हूं तकरीबान काले मिर्श का पाउडर ठीक है और साथ में मैं डालू मैं लास्ट में डाल दूँगी अपना यह जो टमाटो हमने ब्लेंड किया था टमाटो जो ब्लेंड किया यह भी डाल दूँगी और इसको मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे कोक करूंगी तकरीबान 30 मिनिट के लिए ठीक है तो यह क्योंके बारिक बारिक सा बीफ है कटा अब इसको रग देते हैं और इसको तब तक कुक करते हैं जब तक यह गल ना जाए ठीक है अब यह देख लीजे आदे गहंटे के बाद इसकी यह कंडिशन होगी लेड उतार लीजिए और बीफ को चक कर लेजिए अगर गल चुका है तो अब इसको ड्राय करना शुरू करे हम जाने हैं और बीच में तकरीबड दाल डीजियए वोन टेवल स्पून भर के स्विया सुस बॉन टेवल स्पून भर के सिर्का स्ट्रि तो टेवल स्पून тов सिर्कास और चिली सूस अगर आपको स्यादा थोड़ा मतलब चिली चिली सा कर जाए है बट मैंने और नहीं डा तो आम जो घर में हम प्याज यूज करते हैं आप वो भी डाल सकते हैं जैसे यह फ्राय हो जाए ठीक है तो आप इसको साइट पे रख दीजिए अब हम बना लेते हैं वाइट सॉस सबसे पहले आपने टू टेबल स्पून ऑफ बटर ले लेना है अगर बटर नहीं है तो ऑई कम है कुनटी और की तो इस में तो तो देख लीजिए रिख लीजिए की ऑउडलिगे मैईल इसो फंडर दाले कर लीजिए तो सह ने आइज को मने एंच अरह जैसे दैली आपका यह जीआपका यह गैस집 मेऊट कर लिज Ärक है दिए सबस्त anál के मेंशा जाना ऒंगेहि पैससे तो भी आपने दो मिनिट करना है मैदा जलना नहीं चाहिए ठीक है हम बनाने जा रहे हैं वाइट सॉस ठीक है विदा हेल्प ओफ फेंगर इसको उतारते रहें और मैदे की एक खास किसम की ना फ्रेग्निंस आना शुरू हो जाती है जैसे वह आपको फ्रेग्निंस आना शुर करके इसमें फिर आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग कालिमिश पावडर और नमक शामिल कर लें और फिर थोड़ा सा और इगयनो शामिल कर लें यह आपका वाइट सॉस होने लगाए रेडी ठीक है अब यह जैसे जैसे आप इसको विस्क करते जाएंगे इस यह थिक होता जाएगा ठीक है और मेनवाइल इसमें मैं शामिल कर दूंगे थोड़ा सा मॉजरेला और थोड़ा सा चड़र चीज ऐस पर यूर टेस्ट अस पर यूर रिक्वाइरमेंट ठीक है और जितना आपको थिक होना चाहिए ठीक है न यह देख लें यह अब इसकी देख लें कि च सारी शीज है आपने पास रख लेंए सबसे पहले डिश में आपने नीचे जो है वाइट साउस थोड़ा सा लगा लेने ठीक है ताकि जो शीट आपने इस तरीके से एक लेयर लगानी है त्री शीट की और लजानिया की पहली लेयर इसको बोलेंगे ठीक है यह देख बीफ के स्ट्रिफ्स यह डालना शुरू करने लजानिया अमूमन मिंस में कीमे में बना जाता है लेकिन मैंने यह थोड़ा सा डिफरेंट टीज दिया है यह बोटी वाला फ्लिवर आएगा तो यह ट्राय करें इसको अब रेसिपी जो होती है इनको ट्राय करना चाहिए डि इस प्रोस्स को मैं 3 टाइम रिपीट करूँगी ठीक है यह में तीन दफाई यह टीक है इसी तरीके से फिर उपर मैं बोटीया डालूगी और यानि जो यह स्ट्रिप्स कटे वहरी डालूगी फिर अपने टेस्ट के कार्ड़नें यह बिएक यह देख लीजिए फिर मैं इस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ये आपकी तरफ से एक अप्रिसियेशन होती है और इससे हमारा बलड थोड़ा बूस्ट होता है अब इसके उपर फाइनली लास्ट में आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग चेडर और मौसरेला चीज शामिल कर लीजेए जितनी पसंदे उतनी शामिल कर लें ज्यादा पसंदे ज्यादा शामिल कर लें तीक है ये देख लेजिए मैंने तो अच्छी खासी डाल दी है ठीक है ये देख लीजेए तकरीबन दस से पंदरा मिनिट में आपका लजानिया रेड़ी है उफिलियत चाहिए